हाय फ्रेंड्स, किसी भी बिजनेस की ग्रोथ उसकी सेल्स पर निर्भर करती है। अगर हम अपने बिजनेस में सेल्स के वॉल्यूम को बढ़ाना शुरू कर दें तो आसानी से हमारे बिजनेस को डेवलप किया जा सकता है। तो आज जिस विषय पर हम बात करने वाले हैं वो है ग्रो मोर सेल्स। हम ऐसा क्या करें कि हमारे बिजनेस में हमारा सेल्स का वॉल्यूम निरंतर बढ़ता जाए, उसके लिए हमें अलग-अलग पहलुओं पर अध्ययन करना होगा और अपने बिजनेस में सही तरीके से इन फॉर्मूलाज को इंप्लीमेंट करना होगा। सबसे पहली बात है लीड जनरेशन। कहते हैं ना कि किसी भी बिजनेस में सेल्स का वॉल्यूम आने से पहले उस क्लाइंट, उस बायर, उस कंज्यूमर या उस पर्सन की लीड हमारे पास आती है और लीड को ही हम सेल्स में कन्वर्ट करते हैं। दूसरा है इंपॉर्टेंट, वो है वो है फॉलोअप स्ट्रेटेजी। हम किस तरह से अपने कंज्यूमर को सही तरीके से फॉलो करें ताकि वो सेल्स वॉल्यूम में कन्वर्ट हो। उसके अलावा सेल्स क्लोजिंग स्किल्स, आप अपने क्लाइंट को ठीक से फॉलो करते हैं लेकिन वो फॉलो अप क्लोजिंग स्किल्स तक पहुंचे, ये बहुत महत्वपूर्ण है। और जब आप एक बार अपने कंज्यूमर के साथ अपनी डील को क्लोज कर लें तो आपको मिलना चाहिए रिपीट ऑर्डर एंड रेफरेंसेस, क्योंकि marketing के लिए आपने जो बहुत बड़ा बजट लगाया है वही इस क्लोजिंग का रिजल्ट है और ये क्लोजिंग का रिजल्ट तभी मल्टीप्लाई होगा जब आपको रिपीट ऑर्डर और रेफरेंसेस मिलना शुरू हो जाएंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं लीड जनरेशन के बारे में। फ्रेंड्स, किसी भी सेल्स को के वॉल्यूम को बढ़ाने के लिए लीड जनरेट करना बड़ा इंपॉर्टेंट है और लीड हम दो तरह से जनरेट कर सकते हैं, एक तो ऑफलाइन लीड जनरेशन और एक ऑनलाइन लीड जनरेशन। अब ऑफलाइन लीड जनरेशन का मतलब क्या है? वो सारे मेथड जो हम ऑफलाइन तरीके से लीड को जनरेट करने पर लगाते हैं। जैसे बहुत सारे बिजनेस में अलग-अलग तरीके हैं लीड जनरेट करने के लिए। आप न्यूज़पेपर एडवर्टीजमेंट दे सकते हैं, आप लीफलेट डिस्ट्रीब्यूशन कर सकते हैं, आप पैम्पलेट डिस्ट्रीब्यूशन कर सकते हैं, आप अखबार में, न्यूज़पेपर में इंसर्ट कर सकते हैं अपने एडवर्टीजमेंट। इसके अलावा wall paintings, hoardings, boards, exhibition participation या डीलर्स मीट में जाना, कंज्यूमर मीट्स में जाना, ऐसी जगह पर जाना जहां पर आपको वो लोग मिले जो एक्सपेक्टेड क्लाइंट आपके हो सकते हैं। वो सारे मेथड लीड जनरेशन के ट्रेडिशनल मेथड या ऑफलाइन मेथड में आते हैं। लेकिन आज लीड जनरेट करने का सबसे सस्ता जो साधन है ना, वो है डिजिटल marketing. आप डिजिटल प्लेटफॉर्म के ज़रिए, डिजिटल marketing के ज़रिए आसानी से अपने बिजनेस के लिए राइट कस्टमर तक इंफॉर्मेशन पहुंचाकर लीड जनरेट कर सकते हैं। तो ऑनलाइन लीड जनरेट करने का तरीका क्या है? जैसे Facebook, LinkedIn, Twitter, Instagram, YouTube, इसके अलावा आपकी वेबसाइट और बहुत सारे ऐसे पोर्टल्स हैं जहां पर आप बिना किसी कॉस्ट के अपने आप को रजिस्टर कर सकते हैं और जैसे ही कंज्यूमर वहां पर लीड पोस्ट करता है वो इन्फॉर्मेशन आपके पास तक पहुंच सकती है। आप ब्लॉग्स के ज़रिए भी बहुत अच्छे लीड जनरेट कर सकते हैं। इसके अलावा आप इन्फ्लुएंसर्स के साथ टाई अप करके भी अपने बिजनेस में लीड जनरेट कर सकते हैं। आज बहुत सारे फेसबुक क्रिएटर हैं, ब्लॉगर्स हैं, कंटेंट क्रिएटर हैं, यूट्यूबर्स हैं, जिनसे आप कॉन्टैक्ट करके अपने बिजनेस में लीड जनरेट कर सकते हैं। इसके अलावा जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है लीड फ्रॉम रेफरल। फ्रेंड्स, आप या तो ऑफलाइन लीड लाएंगे या आप ऑनलाइन लीड लाएंगे, लेकिन बहुत सारी लीड्स ऐसी होंगी जो आपको केवल रेफरेंसेस के माध्यम से मिली। और रेफरेंसेस क्या हो सकते हैं? आपके एग्जिस्टिंग क्लाइंट, आपके एग्जिस्टिंग बायर, आपके अच्छे वेंडर, आपके सप्लायर जो सब्स्टिट्यूट इंडस्ट्री में काम करते हैं और आपको लीड्स देते हैं, या आपके फ्रेंड्स हैं, रिलेटिव हैं, सोशल मीडिया जर्नल प्लेटफॉर्म है, पर्सनल अकाउंट है, या एक दूसरे से बातचीत करके, कहीं मीटिंग्स में मिलकर, कार्ड शेयरिंग करके, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के मेंबर बन के, जहां पर आपको कोई ना कोई व्यक्ति ऐसा रेफरेंस देता है जो आपके लिए एक लीड के रूप में काम करता है। तो पहला काम क्या हुआ? लीड जनरेशन। ध्यान रखिएगा, जितना ज़्यादा नंबर ऑफ लीड आपके पास बढ़ती जाएंगी, मान लिया हज़ार हैं, दो हज़ार, पाँच हज़ार, दस हज़ार, पंद्रह हज़ार, बीस हज़ार, उतनी ज़्यादा पॉसिबिलिटी ऑफ कन्वर्जन भी बढ़ता जाएगा। तो किसी भी बिजनेस में सेल्स के वॉल्यूम को ग्रो करने के लिए सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है लीड जनरेशन। तो लीड जनरेशन पर बहुत ज़्यादा आपको फोकस करना है। उसके बाद जो दूसरी महत्वपूर्ण बात है ना, वो है follow up strategy. Friends, leads तो आपके पास बिजनेस की आ गई, लेकिन अगर आप अपनी लीड्स को सही तरीके से फॉलो नहीं करेंगे, अपने कंज्यूमर से ठीक तरीके से बातचीत नहीं करेंगे, उसकी ज़रूरत को नहीं समझेंगे, अपने प्रोडक्ट की जानकारी उसको नहीं देंगे, तब तक वो लीड सेल्स में कन्वर्ट होने वाली नहीं है। और सेल्स में किसी भी लीड को कन्वर्ट करने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट है फॉलोअप स्ट्रेटेजी। सबसे पहले आइडेंटिफिकेशन ऑफ लीड आपको करना है कि जितनी भी लीड्स आपके पास आई हैं, कहते हैं तीन चीज़ें होती हैं, ड्रीम, डिज़ायर, डेस्टिनी। बहुत सारे कंज्यूमर के मन में एक ड्रीम होता है कि मैं ऐसा प्रोडक्ट लूँ, लेकिन डिज़ायर में वो कन्वर्ट होता है जब उसको उस चीज़ की ज़रूरत होती है, और डेस्टिनी तक तब पहुंचता है जब वो उस प्रोडक्ट को खरीद लेता है। इसीलिए आपको ये आइडेंटिफाई करना है कि कौन सी लीड हॉट लीड है, कौन सी वार्म लीड है और कौन सी कोल्ड लीड है। और hot, warm and cold lead का पूरा का पूरा स्ट्रेटेजी, पूरा का पूरा मेथड मैंने पिछले कुछ वीडियोस में दिया हुआ है, जहां बताया अपने कंज्यूमर को कैसे फॉलो करते हैं, उसको आप ज़रूर देखें। तो हॉट लीड में वो होते हैं जिनको तुरंत उस तरह के प्रोडक्ट की ज़रूरत है। वार्म लीड्स वो होती हैं जिसमें आने वाले कुछ समय में, कुछ महीने में, कुछ हफ्ते में, कुछ साल में उस कंज्यूमर को उस प्रोडक्ट की ज़रूरत पड़ सकती है। और कोल्ड लीड में वो सारी लीड्स आती हैं जिसने केवल इंटरेस्ट शो किया है कि अगर मुझे ज़रूरत पड़ी तो मैं इस तरह की चीज़ लेना पसंद करूंगा। तो सबसे बेस्ट है कि हम हॉट लीड को जल्दी से जल्दी कन्वर्ट करें अपनी सेल्स में, वार्म लीड की जो डिज़ायर है उसको डेस्टिनी तक लेके जाएं, और जिन लोगों के पास ड्रीम के रूप में उसको डिज़ायर में कन्वर्ट करें, डिज़ायर को डेस्टिनी में कन्वर्ट करने के लिए रेगुलर कंज्यूमर का फॉलोअप करें। और फॉलोअप मैंने बताया था, फॉलोअप स्ट्रेटेजी का एक वीडियो मैंने दिया हुआ है, उसमें बताया पांच ही तरीके से क्लाइंट फॉलोअप होता है। नंबर वन, आपके प्रोडक्ट और सर्विसेज की सारी इंफॉर्मेशन ग्राहक को दें।
नंबर टू, ग्राहक की ज़रूरत के हिसाब से उसको सजेस्ट करें कि कौन सा प्रोडक्ट उसके लिए बेस्ट है। नंबर थ्री, जब वो अपने प्रोडक्ट का सिलेक्शन कर ले तो आप price bargaining, support and services, reference and benefits सारी चीज़ें बताकर उसको डील क्लोजिंग के लिए लेकर आएँ। और जब वो डील क्लोज हो जाए तो मान लीजिए आपका सेल्स का वॉल्यूम कंप्लीट हो चुका है, सेल्स साइकिल कंप्लीट हो चुकी है, और जैसे ही सेल्स साइकिल कंप्लीट हो तो आस्क फॉर द रेफरेंसेस या ask for the repeat order. ये बड़ा इंपॉर्टेंट है फॉलोअप की स्ट्रेटेजी में। तो आपको करना क्या है, आपको अपनी लीड्स को रेगुलर फॉलोअप करना है। बहुत सारे बिजनेसेस में एक से सात दिन के अंदर लीड कन्वर्ट हो जाती है, बहुत सारे बिजनेस में सात से तीस दिन के अंदर लीड कन्वर्ट हो जाती है, बहुत सारे बिजनेस में तीस दिन से लेकर तीन सौ पैंसठ दिन में वो लीड कन्वर्ट होती है। आप कहोगे इतना लंबा फॉलोअप कब होता है? जैसे हमारा मॉड्यूलर किचन का बिजनेस है तो जिन लोगों के यहाँ रिनोवेशन चल रहा है उसको इंस्टेंट किचन चाहिए एक से सात दिन, दस दिन, पंद्रह दिन, बीस दिन में। जिन लोगों की बिल्डिंग बन के तैयार है, अभी पीओपी का, फॉल सीलिंग का काम चल रहा है, उसको अगले बीस से तीस दिन में या दो महीने में उसको किचन चाहिए। जहां पर नींव खुद रही है या बिल्डिंग बन रही है वहां पर वो हो सकता है एक साल तक की भी लीड हो। तो हम हमारे कंज्यूमर को आइडेंटिफाई कर लेते हैं कि उसका जो प्रोजेक्ट है, मतलब जो उसकी बिल्डिंग है, वो कब बन के तैयार होगी। और कई बार तो हमने देखा है कि तीन तीन साल की लीड्स को हम फॉलो करते हैं और बाद में आके वो कन्वर्ट हो जाती हैं। इसका मतलब अगर आपके फॉलोअप की स्ट्रेटेजी बेस्ट है तभी आपकी डील क्लोज होने वाली है, क्योंकि जब उस कंज्यूमर को एक्चुअल में उस प्रोडक्ट की ज़रूरत पड़ेगी तभी वो आपसे खरीदेगा। और उसके लिए ज़रूरी है कि कंपटीशन के इस दौर में कंज्यूमर के माइंड में अपनी जगह को बनाए रखें, और जगह बनाए रखने का तरीका होता है right strategy of follow up of your leads. अपनी लीड्स को बेहतर तरीके से फॉलो करें। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट बात है वो है सेल्स क्लोजिंग स्किल्स। फ्रेंड्स, कई बार देखा है कि हम बहुत सारी लीड जनरेट कर लेते हैं, हम लीड को फॉलो भी कर लेते हैं, लेकिन कुछ ना कुछ ऐसी कमी रह जाती है जिसकी वजह से वो जो लीड है जिसको हम रेगुलर फॉलो कर रहे हैं वो सेल्स में कन्वर्ट नहीं होती। क्यों नहीं होती? उसके पीछे बहुत महत्वपूर्ण कारण। Number one, understand the need of the client. कई बार क्या होता है, हम फॉलो अप तो रेगुलर करते हैं पर हमें ये नहीं पता कि उस कंज्यूमर की नीड क्या है। नीड का मतलब कि उस प्रोडक्ट को लेने के लिए उसकी क्या क्या ज़रूरतें हैं, क्या क्या विजन है, क्या क्या रिक्वायरमेंट है, हम उसकी नीड को नहीं समझ पाते हैं। और एक ही कंपनी के पास अलग अलग कस्टमर के लिए अलग अलग तरह के प्रोडक्ट्स होते हैं। जैसे आप कार शोरूम पर भी जाएंगे तो एक ही कार के तीन चार वेरिएंट आपको मिलते हैं, बेस मॉडल, मिड मॉडल, फिर उसका टॉप मॉडल, ऑप्शनल मॉडल, ऐसे बहुत सारे मॉडल्स मिलते हैं ना। तो एक ही बजट में सात लाख की कार भी है, साढ़े सात की भी है, आठ की भी है, नौ की भी है, दस की भी है। तो आपको उसकी नीड समझनी है और नीड में सारी चीज़ें हो गई, उसके फीचर्स क्या क्या उसको चाहिए और उसके अकॉर्डिंग उसका बजट क्या है। उसके बाद जब आप कंज्यूमर की नीड को समझ जाएं तो उसके बजट के अकॉर्डिंग उसको प्रोडक्ट ऑफर करें।
जैसे मान लीजिए चाहिए तो आपको होंडा सिटी सात लाख से लेकर दस लाख के बीच की कार, लेकिन आप उसको हमेशा फॉर्च्यूनर या कोई और बड़ी कार दिखा रहे हैं, तो ऐसे केस में उसका जो बजट है वो अलाउ ही नहीं करता कि वो उस तरह के प्रोडक्ट को खरीदे। इसका मतलब वो डील आपकी क्लोज नहीं होगी। यहाँ पर ज़रूरी है कंज्यूमर के बजट को समझें। एक प्रॉब्लम सभी लोग यहाँ फेस करते हैं, कंज्यूमर का बजट हमेशा कम होता है और प्रोडक्ट हमेशा उसको उससे ज़्यादा का पसंद आता है। ये प्रॉब्लम सभी के साथ रहती है। तो यहाँ हमें करना क्या है, बजट के अकॉर्डिंग प्लस पाँच परसेंट, दस परसेंट या पंद्रह परसेंट एक्सटेंड आसानी से वो हो सकता है। और मैंने एक स्पेशल वीडियो दिया हुआ है कि कंज्यूमर के बजट को कैसे आगे बढ़ाया जाता है, अपसेल एंड क्रॉस सेल, वो ज़रूर वीडियो आप देखें, वहाँ पर आपको बहुत हेल्प होने वाली है प्रोडक्ट में बजट को कैसे बढ़ाया जाए ये बात समझने में। उसके अलावा ऑफर्स एंड बेनिफिट्स, आप कंज्यूमर के मन में अगर एक बात को बिठा दें कि इस समय मेरे पास आपके लिए बेस्ट ऑफर है और इस ऑफर में आपको क्या बेनिफिट्स होने वाले हैं, तो आप आसानी से कंज्यूमर के साथ डील को क्लोज कर सकते हैं। आपने देखा बहुत सारे जगह पर आप जाते हैं तो आपको ऐसे शो करते हैं जैसे नीड ऑफ अर्जेंसी आपके माइंड में क्रिएट कर दी है कि अभी आपको ज़रूरत है तो अभी ये चीज़ें मिल सकती हैं, शाम तक के लिए मेरे पास एक ऑफर है, या आज दोपहर तक मेरे पास ऑफर है, या अगले दो दिन तक मेरे पास ऑफर है, या संडे तक मेरे पास ये ऑफर है। वो इस तरह से आपको ऑफर करते हैं, या तीस तारीख तक ये ऑफर है उसके बाद क्लोज हो जाएगी, है ना। आपको नीड ऑफ अर्जेंसी क्रिएट कर देते हैं और आपको लगता है कि अगर मैंने नहीं लिया तो मुझे उसका बेनिफिट भी नहीं मिलने वाला है, और आप आसानी से डील को क्लोज कर लेते हैं। इसीलिए ज़रूरत है आपको कंज्यूमर को सही तरीके से ऑफर करने की, प्लस उसके बेनिफिट्स बताने की कि इस ऑफर के अंतर्गत आपको ये एक्स्ट्रा लाभ होने वाले हैं। जैसे आप देखिए बाय वन, जैसे आप कपड़ों के बहुत सारे स्टोर में देखेंगे बाय वन गेट फोर, इसका मतलब buy one get three extra, fine. Buy one and get two, इसका मतलब फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट है, इसका मतलब ये नहीं एक खरीदेंगे तो दो और मिलेंगे, तैंतीस परसेंट डिस्काउंट नहीं है। इसका मतलब क्या है, बाय वन गेट टू, आपको एक ही एक्स्ट्रा मिलेगा, फाइन। तो ऐसी बहुत सारे तरीके होते हैं जहां पर कंज्यूमर के माइंड में ये फीड किया जाता है कि अभी इसका सबसे एडवांटेज आपको मिलने वाला है, बेस्ट बेनिफिट मिलने वाला है। उसके अलावा repeat order and references, friends आपने जो प्रयास किया था ना, आपने जो प्रयास किया था वो कहाँ किया था, लीड्स पर। लीड्स को आपने फॉलो अप किया था, लीड्स को क्या किया था आपने, रेगुलर फॉलो अप, और फॉलो अप के बाद उसमें से की थी आपने डील। इसका मतलब अगर हज़ार लीड आपके पास आई थी तो 200 लोगों का आपने फॉलोअप आपके पास स्ट्रॉन्ग चला और उनमें से 10 लोग आपके कन्वर्ट हुए, 10 दस लोग कन्वर्ट हुए। ये जो 10 लोग हैं ना, उसकी कॉस्ट इन 1000 के बराबर है। ये जो लीड डील क्लोज हुई है इसकी कॉस्ट 1000 के बराबर है। इसका मतलब आपने जो इन्वेस्ट किया था 1000 लोगों पर, वहां से आपको 10 लीड मिली हैं, 10 डील आपकी हुई हैं। तो इसका मतलब जब यहां पर हम और ज़्यादा फोकस करेंगे तो ये हमारे रेशियो ऑफ प्रॉफिट को बढ़ाने वाला है। हमें करना क्या है, time lapse of product for consumption हमें चेक करना है। क्या होता है कि बहुत सारे क्लाइंट होते हैं, उनका एक प्रोडक्ट है ना, उसकी प्रोडक्ट की एक लाइफ होती है। जैसे मान लीजिए आप ने एक कंज्यूमर को वन के जी कोई प्रोडक्ट दिया है, फूड दिया है आपने, है ना, और आपको पता है ये एक किलो शुगर मान लेते हैं, और ये शुगर अगर कोई भी कंज्यूम करता है तो अगले तीस दिन में ख़त्म हो जाने वाली है। इसका मतलब तीस दिन बाद उस कंज्यूमर को एक किलो शुगर की और ज़रूरत पड़ेगी। तो यहाँ पर आपको पता है कि अट्ठाईसवें या उनतीसवें दिन में जब आप उसको फॉलो अप करना शुरू कर देंगे तो हो सकता है वो कंज्यूमर आपको रिपीट ऑर्डर दे दे। तो आपको टाइम लैप चेक करना है कि उस प्रोडक्ट को कंज्यूम करने के बीच में और बाय करने के बीच में कितना टाइम लैप है। और जब आप टाइम लैप को स्टडी कर लेते हैं तो आप आसानी से डील को ज़्यादा रिपीट ऑर्डर आप ले पाते हैं। जैसे आप देखिए कार इंश्योरेंस, अगर मैं इंश्योरेंस कंपनी के बारे में बात करूं, उनको पता है वन ईयर का इंश्योरेंस है और एक साल के बाद कार को दोबारा से इंश्योर कराना है। तो जैसे ही ग्यारह महीने हो जाते हैं, ग्यारह महीने दस दिन हो जाते हैं, ग्यारह महीने बीस दिन हो जाते हैं, मतलब लास्ट के दस बारह दिन वो आपको रेगुलर फॉलोअप करना शुरू कर देते हैं। फॉलोअप करते हैं तो आप ज़्यादातर उसी एजेंट के थ्रू इंश्योरेंस कराते हैं अगर आपकी सर्विसेज और आपका ट्रस्ट अच्छे से बिल्ड हो गया है तो। उसके अलावा build trust with the client. मैंने आपको कहा कि रिपीट ऑर्डर लेने के लिए ना क्लाइंट को कभी भी ये फील नहीं होना चाहिए कि मैं चीटेड हूँ, मतलब मुझे चीटिंग हो गई मेरे साथ, ऐसा फील नहीं होना चाहिए क्लाइंट को। और वो तभी होगा जब आप जो भी वादा कंज्यूमर से कर रहे हैं उससे ज़्यादा डिलीवर करेंगे तो फाइन। आपने जितना डिलीवर करने का वादा किया उससे अगर पाँच परसेंट भी आपने कम किया तो शायद आपका ट्रस्ट जो है, ट्रस्ट फैक्टर है, वो बिल्ड नहीं होगा। यहाँ पर इंपॉर्टेंट है, अगर आप रिपीट ऑर्डर लेना चाहते हैं तो बिल्ड ट्रस्ट विद क्लाइंट, जो भी आपके कमिटमेंट्स हैं उसको अच्छी तरह से पूरा करें ताकि आने वाले समय में वही क्लाइंट आपको रिपीट ऑर्डर दे। और ना केवल रिपीट ऑर्डर दे, अगर आपके कस्टमर का ट्रस्ट आपकी कंपनी, आपके ब्रांड, आपके प्रोडक्ट या आपके ऊपर है तो वो आपको रिपीट ऑर्डर के अलावा रेफरेंसेस भी देगा और उस रेफरेंसेस की वैल्यू और ज़्यादा क्रेडिबल हो जाएगी, क्योंकि उसकी इस व्यक्ति की पूरी की पूरी आ, एक तरह से रिस्पॉन्सिबिलिटी उस प्रोडक्ट के प्रति उस कंज्यूमर के साथ जुड़ी हुई है। तो रेफरेंसेस लेना बड़ा इंपॉर्टेंट है। ऑफर जस्ट बिफोर टाइम। अभी कई बार क्या होता है, एक प्रॉब्लम देखिए, जैसे कुछ इंश्योरेंस एजेंट्स होते हैं, उन्हें पता है कि वन ईयर के लिए इंश्योरेंस है और मान लीजिए इकतीस दिसंबर को वो साल ख़त्म होने वाला है, वो दो महीने तीन महीने पहले से फॉलो करना शुरू कर देते हैं और कंज्यूमर कहता है भैया इकतीस दिसंबर को मेरी पॉलिसी ख़त्म है, आप मुझे बीस दिसंबर के आसपास कॉल करना या पच्चीस दिसंबर के आसपास कॉल करना। लेकिन वो क्या करते हैं, उसको इरिटेट इतना कर देते हैं कि कंज्यूमर उसको आगे ऑर्डर देना पसंद ही नहीं करता। इसीलिए जस्ट बिफोर टाइम उस कंज्यूमर को डिसीजन मेकिंग के लिए कितने दिन चाहिए और उस डील को क्लोज होने में कितने दिन चाहिए, सिर्फ इतने समय पहले से अपने कंज्यूमर को फॉलो करना शुरू करें। और जब आपके पास कंज्यूमर के साथ एक बेहतर ट्रस्ट होगा तभी आपको रेफरेंसेस और रिपीट ऑर्डर्स मिलने वाले हैं। आपका एक सेटिस्फाइड क्लाइंट आपको कई रेफरेंसेस दे सकता है। And ask for the references. आपको पता है कि कौन कौन सा कंज्यूमर आपका हैप्पी कंज्यूमर है, उससे रेफरेंसेस ज़रूर मांगें। कहते हैं ना कि दरवाज़ा खटखटाओगे तो एक दिन ज़रूर खुलेगा। ज़रूरत है निरंतर प्रयास करने की। आपको अपने कस्टमर को सेटिस्फाई करना है, उसके साथ एक बिल्ट और एक अच्छा रिलेशन डेवलप करना है और रेफरेंसेस के लिए निरंतर उसको फॉलो करना है। इस तरह से अगर आप ये सारी चीज़ें फॉलो करते हैं तो आप आसानी से बहुत अच्छा सेल्स वॉल्यूम जनरेट कर सकते हैं। और अच्छे सेल्स वॉल्यूम को जनरेट करने के लिए इन स्टेप्स को आप ज़रूर फॉलो करें। इसके अलावा अगर आपके मन में कोई भी प्रश्न है तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं। कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो उसके लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।